हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार सभी को। मैं शेफ अशोक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel cooking with chef Ashok.
तो आज मैं आपको बताऊंगा होटल और रेस्टोरेंट में chicken stew कैसे बनाया जाता है। chicken stew खाने में बहुत ही tasty और हेल्दी होता है, क्योंकि इसको बनाने के लिए मसालों का यूज़ तो बिल्कुल कम किया जाता है और हेल्दी तो होता है क्योंकि इसको बहुत ही कम ऑयल के अंदर भी बनाया जाता है। तो अगर आप सीखना चाहते हैं chicken stew घर पर कैसे बनाएं तो वीडियो पर आपने एंड तक बने रहना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो क्या होगा, प्रॉपर तरीके से इसको बनाना सीख नहीं पाएंगे। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 700 ग्राम विद बोन चिकन लिया है और चिकन को मैंने नमक और विनेगर वाले पानी से धो लिए और जो बड़े पीसीज हैं उनमें मैंने देखिए कट लगा दिए हैं ताकि ये जल्दी पक जाए। थोड़ा सा लहसुन चाहिए होगा और एक मैंने यहाँ पे प्याज लिया है। लहसुन को तो मैंने कूट लिया है, जो प्याज है उसको आपने थोड़ा सा बारीक स्लाइस काट लेना है देखिए इस तरह से। साथ में थोड़ी सी सब्जियों का यूज़ करेंगे। आधी मैंने गाजर ली है, एक आलू और थोड़ा सा पालक लिया। पालक को अच्छी तरह से आपने पहले धो लेना है और अच्छे फ्लेवर के लिए थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। दो लौंग, दो तेज पत्ता, दस से पंद्रह काली मिर्च, एक बड़ी इलायची और दो छोटी इलायची। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें सबसे पहले एक बड़ा चम्मच olive oil डालेंगे। अगर आपके पास olive oil ना हो तो आप नॉर्मल ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं, बट कम ऑयल डालना है। और साथ में ही आपने देखिए खड़े मसाले भी डाल देने हैं, क्योंकि olive oil को ना ज़्यादा पकाया नहीं जाता है। और इसके साथ ही आपने कूटा हुआ लहसुन भी डाल देना है यहाँ पे। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में आपने लहसुन को थोड़ी देर के लिए पका लेना है। मसालों को तिड़काना जरूरी नहीं है, क्योंकि इनका जो फ्लेवर है आराम से स्टू के साथ आता रहेगा ग्रेवी के अंदर। फिर आपने इसमें स्लाइस कटा हुआ प्याज भी ऐड कर देना है और गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में प्याज को थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं ताकि प्याज का जो अपना कच्चा टेस्ट है ना वो ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए प्याज को मैंने हल्का से यहाँ पे पका लिया है। इसके बाद स्पाइसी करने के लिए, तीखा करने के लिए हरी मिर्ची ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्ची ली थी जिसको लंबा लंबा काट के यहाँ पे ऐड कर दिया है। मिर्ची को भी प्याज का हल्का सा पका लेना है आपने। कि देखिए प्याज का कलर आपने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। फिर आप इसमें चिकन ऐड कर दीजिए और अब आपने गैस की फ्लेम ना मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में आपने चिकन को पाँच से सात मिनट तक भून लेना है। तब तक भूनना है जब तक चिकन की जो स्किन है ना उसका कलर जो है वो चेंज ना हो जाए। भूनने से ना अच्छा टेस्ट आता है चिकन की जो ग्रेवी बनती है लास्ट में। और बीच बीच में आपने पलटा चलाते रहना है ताकि चिकन जो है वो कढ़ाई के नीचे ना चिपके। और भूनने से एक और फ़ायदा होता है, जब हम चिकन खाते हैं ना उसमें केवल स्मेल आती है वो भी ख़त्म हो जाती है। तो इस तरह से आपने ना चिकन की पाँच से सात मिनट तक भुनाई कर लेनी है। तो ये देखिए चिकन को यहाँ पे मैंने पाँच मिनट तक भून लिया है और चिकन की जो स्किन है ना उसका कलर यहाँ पे चेंज भी हो चुका है। इसके बाद हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। तो सब्जियों में आपने आलू और गाजर को पहले डाल देना है। गाजर और आलू को अपने क्यूब्स में काट के डालना है और आलू को मैंने बिना छीले डाला है यहाँ पे, क्योंकि आलू के छिलके में भी विटामिन पाए जाते हैं। साथ में आप इसमें नमक डाल दीजिए। तो एक छोटा चम्मच भर के मैंने देखिए नमक डाल दिया है। बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर भी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी होती है, तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मैंने इसमें ऐड कर दिया, इससे कलर भी अच्छा आएगा। और सब्जियों को भी चिकन के साथ कम से कम दो मिनट तक भून लेते हैं यहाँ पे, ताकि सब्जियों का जो अपना कच्चा टेस्ट है ना वो खत्म हो जाए। तो ये जो chicken stew जैसी डिशेज होती है ना, इनको वही खाना पसंद करते हैं जो अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं। हमारे जैसे लोगों को चाहिए होगा चटपटा मसालेदार, बट मैं इसको भी आपको चटपटा बना के दिखाऊंगा।
और इसका जो टेस्ट है ना चिकन करी की तरह ही आएगा, जैसे चिकन करी बनाते हैं। तो ये देखिए सब्जियों को भी मैंने चिकन के साथ भून लिया है। इसके बाद मैं इसमें दो टमाटर डाल रहा हूँ। टमाटर को मैंने देखिए वन बाई टू करके ऐड किया है। थोड़े से धनिए के मैंने डंठल भी डाले हैं, ये तो आपको पता ही होगा धनिए के डंठल भी हेल्थ के लिए कितने फ़ायदेमंद होते हैं। तो ये देखिए टमाटर और डंठल को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, इनको भूनने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और इसके बाद आपने इसमें ना पानी ऐड कर देना है। अब पानी कितना डालना है, कम से कम एक लीटर आप इसके अंदर पानी डाल दीजिए। 700 ग्राम मैंने चिकन लिया था, एक लीटर पानी डालते हैं इसके अंदर। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद जब तक बॉयल नहीं आता है तब तक आपने गैस की फ्लेम हाई रखनी है और हाई फ्लेम में आपने चिकन को पकाना शुरू कर देना है। जैसे बॉयल आ जाएगा ना, फिर आप गैस की फ्लेम मीडियम कर दीजिएगा। तो इसको जल्दी बॉयल लाने के लिए आपने क्या करना है ना, ऊपर से कवर कर दीजिए और गैस की फ्लेम हाई रखिए थोड़ी देर के लिए। अब हम इस ग्रेवी को ना थिक करेंगे, क्योंकि ग्रेवी जो है पानी की तरह ग्रेवी रहेगी तो मज़ा नहीं आएगा खाने में। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा चम्मच चावलों का आटा लिया है। अगर चावलों का आटा ना हो, थोड़े से चावल लीजिए, मिक्सी ग्राइंडर में पीस लीजिए। चावलों के आटे को अपने पानी के साथ अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके हम इस आटे को ना चिकन में डालेंगे। इससे ग्रेवी अच्छी थिक बनेगी और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। और ज़्यादा आपने राइस फ्लावर का यूज़ नहीं करना है, नहीं तो ग्रेवी ज़्यादा ही थिक हो जाएगी, उससे टेस्ट भी ख़राब हो जाता है। तो एक छोटा चम्मच भर के ही डालना है। तो देखिए चिकन को यहाँ पे मैंने पाँच मिनट तक कवर करके पकाया है। इसके बाद आपने इसमें चावलों का आटा भी ऐड कर देना है और इसको भी अच्छी तरह से चिकन के पानी के साथ मिक्स कर लेना है। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में चिकन को पकाना है। आपने गैस की फ्लेम आपने हाई नहीं रखनी है। इसके बाद हाई फ्लेम में चिकन को पकाएंगे, चिकन ना हार्ड हो जाता है खाने में। और ये जो टमाटरों की स्किन है, छिलके हैं, ये देखिए इसको आपने इस तरह से निकाल देना है। तभी मैंने टमाटरों को वन बाई टू करके डाला था। और छिलके, क्योंकि छिलके जो है गलते नहीं है, ऊपर से कवर कर दीजिए। कवर करके आपने चिकन को कम से कम 15 से 20 मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने देना है। ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं पकाना है, हमने आपको पहले बता दिया चिकन हार्ड हो जाता है। और ये देखिए चिकन को पकते हुए यहाँ पे 15 मिनट हो चुके हैं और टोटली लगभग 27 मिनट हो चुके हैं चिकन को पकाते हुए, जब मैंने शुरू से लास्ट तक जो टाइम मैंने नोट किया यहाँ पे। और ये देखिए आलू चेक कर लेते हैं पके हैं नहीं पके हैं। तो ये देखिए आलू बीच से आसानी से टूट रहा है, मतलब आलू भी पक चुके हैं। इसके बाद आपने लास्ट में इसमें ना पालक ऐड कर देना है। अब हम इसको ना चटपटा कैसे करेंगे, इसको और चटपटा करने का भी तरीका बताऊंगा आपको, आगे देखते जाइए। तो पालक को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और पालक को ज़्यादा पकाने की जरूरत नहीं होती है, दो से तीन मिनट में पालक सॉफ्ट हो जाता है और पक भी जाता है। तो दो से तीन मिनट तक फिर से आपने इसको ऊपर से कवर करना है और दो से तीन मिनट इसको पकने दीजिए। तो टोटली जो टाइम हो चुका है तीस मिनट हो चुका है चिकन को पकते हुए। तो तीस मिनट में जो चिकन है पूरी तरह फुल डन हो जाता है, अच्छे से वेल डन हो जाता है। और लास्ट में आपने इसको और चटपटा करना हो, इसमें आधा छोटा चम्मच आप कूटी हुई काली मिर्च डाल दीजिए। इससे आपका चिकन जो है ना, जैसे चिकन करी खाते हैं ना, वैसा ही चटपटा बन जाएगा। और मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि हम चिकन बनाते हैं ना, चिकन हार्ड हो जाता है खाने में, चिकन को कभी भी ओवर कुक नहीं करना चाहिए। पच्चीस से तीस मिनट में चिकन पक जाता है, उतने ही टाइम में पकाइए इसको। और ये देखिए चिकन ने अच्छे से हड्डी छोड़ दी है, मतलब चिकन अच्छी तरह सॉफ्ट हो चुका है। तो इस तरह से आप ये चिकन स्ट्यू आज के बाद बना पाएंगे।